बारिश होने के कारण एक सप्ताह तक किसानों की धान की नहीं हो पाएगी खरीदी। तीन दिसंबर से धान उपार्जन का कार्य शुरू हो गया है। सहकारी समिति देवगवां में 28 दिसंबर तक इक्कीस क्विंटल धान की खरीदी की जा चुकी है। वहीं अभी धान की खरीदी का काम शुरू है। सहकारी समिति के प्रबंधक विनोद तिवारी ने बताया कि अब तक देवगवां समिति के दोनों केंद्रों में किसानों की इक्कीस क्विंटल धान की खरीदी की जा चुकी है, जबकि अभी 800 किसानों की धान आनी बाकी है। उन्होंने बताया कि शुरुआत में काफ़ी कम संख्या में किसान अपनी धान की फसल को बेचने के लिए खरीदी केंद्रों में पहुँच रहे थे। उन्होंने बताया कि अब धान खरीदी जोर पकड़ रही है। उन्होंने कहा कि इस सप्ताह धान उपार्जन में और तेजी आने के आसार हैं, लेकिन 28 दिसंबर को अचानक आए मौसम में बदलाव के कारण तेज बारिश होने के कारण अब किसान अपनी फसलों को लगभग एक सप्ताह तक व्यवधान के कारण खरीदी केंद्रों में नहीं पहुँच पाएँगे। उसका कारण उन्होंने बताया कि अचानक बारिश होने के कारण खरीदी केंद्र के बाहर जमीन पूरी तरह से गीली हो गई है, जिसके कारण धान खरीदी करते समय बार दाने गीले हो जाएँगे। इस कारण से अब एक सप्ताह खरीदी में फिर से रुकावट पैदा हो गई है। किसानों का हुआ भुगतान। देवगवां सहकारी समिति में लगभग 423 किसानों ने अपनी फसलों को उपार्जन केंद्र में बिक्री कर दिया है। कुल इक्कीस क्विंटल किसानों ने अपनी फसल बिक्री की है, जिनका भुगतान लगभग एक करोड़ छिहत्तर लाख रुपए का है, लेकिन अभी तक उन सभी किसानों को अपने विक्रय की कीमत नहीं मिल पाई है। समिति प्रबंधक विनोद तिवारी ने बताया कि तकनीकी गड़बड़ी के कारण एपीओ रुके थे, जिसके कारण भुगतान नहीं हो पा रहा था। 28 दिसंबर को एक करोड़ तिहत्तर लाख रुपए का भुगतान विक्रय किए गए 423 किसानों के खातों में भेज दिए गए हैं। उन्होंने बताया कि तकनीकी गड़बड़ी के कारण भुगतान नहीं हो पा रहा था, उसका निराकरण 28 दिसंबर को नागरिक आपूर्ति निगम कार्यालय Anuppur के द्वारा कर दिया गया, जिसके कारण यह समाधान हो सका। उन्होंने बताया कि आगामी खरीदी के लिए समिति में पर्याप्त बारदाना एवं सुविधाएँ उपलब्ध हैं।